जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड करंट अफेयर के अंतर्गत कोडरमा जिला का महत्वपूर्ण करंट अफेयर को देखेंगे। यहाँ से जितना भी 2022-23 का करंट अफेयर बन सकता है उस सब को यहाँ पे लेने का प्रयास किया गया है। कुछ स्टैटिक क्वेश्चन जो डायरेक्ट पूछा जाता है कोडरमा से उसको भी लिया गया है, जिससे कि करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक्स भी आपका नहीं छूटना चाहिए, मेरा ये उद्देश्य है। तो आप ये देख सकते हैं सारा करंट अफेयर जो है एक डेढ़ साल का वो सब रखा गया है और स्टैटिक्स भी इसके साथ रखा गया है और वैसा रखा गया है जो सीधा क्वेश्चन पूछता है, मतलब सीधा एग्जाम में छपता है, तो उसी को शामिल किया गया है। मतलब चारों तरफ से पकड़ के रखे हैं, मतलब कहीं भागने नहीं दिया जाएगा। अगर jssc CGL में देखेंगे तो 40 क्वेश्चन है, उसमें प्रयास रहेगा कि 40 क्वेश्चन में करंट और स्टैटिक्स दोनों जो है वो डायरेक्ट यहाँ से आ जाना चाहिए, ठीक है। देखिए अभी दीपावली का पूरी तरीक़ा से मतलब माहौल जो है वो ख़त्म नहीं हुआ है, थोड़ा मोड़ा जो घर में पटाखा लोगों का बचा हुआ है वो अभी भी बीच बीच में फूट रहा है, तो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन हो जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगा। जब बजेगा तो हम उस समय रोक देंगे और उसके बाद फिर चालू कर देंगे, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का, क्या टेंशन नहीं लेने का, बस भाई लोग कोडरमा वाले लोग थोड़ा एकदम दबा के शेयर कीजिएगा, ठीक है, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। 24 जिला 24 करंट अफेयर अगर चाहिए आपको तो लाइक पूरा कीजिएगा। अभी तक अच्छा लाइक मिल रहा है इसीलिए हम कंटिन्यू वीडियो को रख रहे हैं, ठीक है। आप लोग का जो सब्सक्राइब होता है ना वो हम लोग का एक प्रकार से खाना होता है, मतलब वही एनर्जी होता है, ठीक है। तो आप लोग ये दो काम कीजिएगा, 24 जिला 24 करंट अफेयर का पूरा सुपड़ा साफ हो जाएगा और जीएस और करंट दोनों का सुपड़ा साफ होगा, ठीक है। तो थोड़ा दबा के शेयर कीजिएगा और साथ दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। डिजिटल इंडिया अवार्ड जो है वो कौन सा जिला को मिला है? तो कोडरमा जिला को मिला है। डिजिटल इंडिया अवार्ड कोडरमा जिला को मिला है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये, कोडरमा का जो प्रसिद्ध मिठाई है केसरिया कलाकंद, मिलेगा उसको जीआई टैग, ठीक है। तो कुल मिलाकर केसरिया कलाकंद जो है कोडरमा का उसको जीआई टैग मांग किया गया है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग होता है, मतलब इससे क्या होता है ये देश विदेश में फेमस हो जाता है। अगर मान लेते हैं इसको मिल जाता है तो कुल मिलाकर कोडरमा का केसरिया कलाकंद बहुत फेमस हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से गुमला का जो रायरंगपुर का जो मांदर है उसको भी बात किया जा रहा है कि इसको भी दिया जाए जीआई टैग। देखिए उसको मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। सोहराई जो है मात्र अभी तक एक ऐसा मतलब ये चित्रकला शैली है झारखंड का, हजारीबाग के क्षेत्र का, जिसको अभी तक मिला है मात्र एक। सोहराई जो चित्रकला शैली है वो हजारीबाग क्षेत्र का है, बुलू इमाम करके व्यक्ति हैं, उन्होंने इसको आगे बढ़ाने का काम किया है, तो कुल मिलाकर उसको मिला है। उसके बाद रायरंगपुर का मांदर गुमला का है, उसको देने का बात चल रहा है। और ये एक यहाँ पे केसरिया कलाकंद जो है मिठाई है किसका, कोडरमा का, तो इसको देने की बात चल रहा है। तो देखिए किसको मिलता है, ठीक है।
नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कोडरमा में खुलेगा तीरंदाजी सेंटर, कोडरमा में खुलेगा तीरंदाजी सेंटर, कोडरमा में खुलेगा तीरंदाजी सेंटर। तो इसको भी याद रखेंगे, आर्चरी सेंटर बोलिए या तीरंदाजी सेंटर, ये दोनों एक ही को कहा जाता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये, झारखंड में जो है बुलेट ट्रेन प्रारंभ होगा, तो वो प्रारंभ चार जिलों से होकर के गुजरेगा। उसमें से एक कोडरमा का भी नाम आता है यहाँ पे, उसके बाद गिरिडीह का नाम आता है, हजारीबाग का नाम आता है और धनबाद। ये चार जिलों से होकर के बुलेट ट्रेन जाएगी। कौन सा कौन सा जिला? तो एक कोडरमा हो गया, एक गिरिडीह हो गया, एक हजारीबाग और एक धनबाद से होकर बुलेट ट्रेन गुजरेगी। वैसे अभी बुलेट ट्रेन का भाई साहब बहुत लेट है। बुलेट ट्रेन का एकमात्र सूरत में अभी स्टेशन बना है जहां पर वो रुकेगी। अभी तो बहुत काम बचा हुआ है, अभी तो गुजरात से वो महाराष्ट्र पहुंचे, उसके बाद ही झारखंड साइड पहुंचेगा, बहुत दिन दिन लगने वाला है, अभी इतना जल्दी होगा नहीं। लेकिन एक बात है कि प्रस्ताव है कि इधर से होकर के गुजरेगा, तो कहीं पूछ ना दे, इसीलिए हम यहाँ पे रख दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, कोडरमा जिला की दो महिलाएं हैं, कोडरमा जिला की दो महिलाएं हैं जो स्वच्छ सुजल जो शक्ति सम्मान राष्ट्रपति के द्वारा इनको दिया गया है। उसमें दो महिलाओं में से एक है पूजा देवी, तो पूजा देवी को प्लास्टिक मुक्त अभियान के लिए दिया गया है। अरकोसा गांव को पूरी तरीका से सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त की है कौन? पूजा देवी, इसके लिए इनको दिया गया स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। इसके बाद अगर आगे देखते हैं, एक पार्वती देवी हैं, तो पार्वती देवी जो है वो जल संरक्षण अभियान को साकार बनाने के लिए इनको दिया गया है कैच द रेन के लिए, ठीक है, कैच द रेन, ठीक है, कैच द रेन के लिए इनको दिया गया है। इंपॉर्टेंट है ये, थोड़ा दिमाग में रखेंगे। देखिए कैच द रेन के लिए दिया गया है और कौन सा गांव को दिया गया है तो ये ध्यान में रखेंगे, कजा कार्ड गांव को दिया गया है। तो यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, थोड़ा इसको अच्छे से दिमाग में रखिएगा। दो महिला का नाम याद रखना है और दोनों कोडरमा से संबंधित है, एक है पूजा देवी और एक है पार्वती देवी। ये दोनों को चुना गया है और दोनों का संबंध कोडरमा से है, तो यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा, कोडरमा जो थर्मल पावर प्लांट है उसमें 10 मेगावाट का मतलब सोलर पावर प्लांट स्थापित किया जाएगा। कोडरमा थर्मल पावर प्लांट में 10 मेगावाट सोलर पावर प्लांट स्थापित किया जाएगा। तो ये एक अच्छा पहल है जिसको मतलब रिन्यूएबल एनर्जी बोलते हैं, ये हमेशा मिलते रहेगा, ख़त्म नहीं होने वाला ऊर्जा है। तो कुल मिलाकर ऐसा काम करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तिलैया डैम में 600 मेगावाट वाला फ्लोटिंग सोलर प्लांट यहाँ पे स्थापित किया जाएगा, इसकी मंजूरी मिली है। तिलैया डैम है, ये मैथन नहीं है भाई साहब, ये मैथन नहीं है, याद रखेंगे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तिलैया डैम में लगेगा 600 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर प्लांट, और ये इंपॉर्टेंट है, इसकी मंजूरी दे दी गई है। तो यहाँ पे गलती से मैथन लिखा गया था, मतलब तिलैया डैम में। मैथन यहाँ कहाँ से रहेगा, वो तो भाई साहब नीचे चला जाएगा, कहाँ पे, तो धनबाद साइड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कोडरमा की काजल संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में हुई है शामिल। बाल अधिकार पर जो सम्मेलन आयोजित किया गया था उसमें शामिल हुई है, ठीक है। तो बाल अधिकार पर आयोजित किया गया था सम्मेलन, संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, तो इसमें शामिल हुई है कौन, काजल कुमारी। और काजल कुमारी का संबंध कहाँ से है, तो ये कहाँ की है, तो कोडरमा की है। एक चंपा कुमारी जो है वो गिरिडीह की थी, गिरिडीह, ठीक है, गिरिडीह की थी। और ये गिरिडीह की जो थी चंपा कुमारी, ये डायना अवार्ड इसको मिला था ब्रिटेन में। तो ये मतलब हम पहले बता चुके हैं गिरिडीह में, लेकिन ऐसा ही नाम एक प्रकार से महिला यहाँ पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर झारखंड का नाम रोशन की, उसी तरह से ये चंपा कुमारी यहाँ पे की थी। और ये थोड़ा पहले का न्यूज़ है, लेकिन इसको भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा। मिथिलेश राम गुप्ता का चयन टॉप इंडियन योग खिलाड़ियों के रूप में किया गया है। टॉप टेन इंडियन योग खिलाड़ी के रूप में किसका चयन किया गया है, तो मिथिलेश राम गुप्ता का चयन किया गया है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए अब बात रहा पीडीएफ का, तो पीडीएफ जो है, अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो मात्र दो रुपया पेड करके ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चार पाँच पेज का होगा भाई साहब। देखिए अभी बहुत सारा स्टैटिक्स बचा हुआ है, इसको भी हमको बताना है और पूरा विस्तार से बताएंगे, जो डायरेक्ट क्वेश्चन छपने वाला है, ठीक है। और अगर आपको पूरा 24 जिला 24 करंट अफेयर चाहिए तो आपको पेड करना होगा 49 रुपीज़। मात्र 49 रुपीज़ में ये 24 जिला 24 करंट अफेयर मिल जाएगा। इसके लिए आपको ये पेड करना है। स्क्रीनशॉट इस व्हाट्सअप नंबर पर भेज दीजिएगा, उसी पर आपका सारा मतलब उसी में चला जाएगा जितना भी पीडीएफ होगा। और जैसे जैसे पढ़ाएंगे वैसे वैसे मिलेगा, एक साथ बोलिएगा तो नहीं मिलेगा, जैसे जैसे वीडियो आएगा आपको पीडीएफ मिलता जाएगा। जैसे यहाँ पर है ये नंबर याद रखिएगा, nine seven nine eight seven seven one three seven five, इस नंबर पर आप मतलब व्हाट्सअप कर दीजिएगा, उसी पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो याद रखिए उनचास रुपया में हम आपको चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर देंगे, और ये केवल चाहिए तो दो रुपया में मिलेगा। अब देख लीजिए, ये केवल आपका चैनल सपोर्ट के लिए है। चलिए आगे देखते हैं कुछ स्टैटिक्स बहुत महत्वपूर्ण जो बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। कोडरमा जिला से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, सीधा यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। देखिए कोडरमा जिला की स्थापना कब हुआ था, तो याद रखिएगा 10 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को कोडरमा बना था, ये याद रखना है। इसके साथ साथ पाकुड़, पाकुड़ जो है वो अगर देखा जाए तो ये भी उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में बना है। पी के फिल्म आया था ना, पी के, देखेंगे पी मतलब हो गया पाकुड़ और के मतलब कोडरमा। तो याद रखेंगे उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में कोडरमा भी बना है और उसी साल जो है वो पाकुड़ भी बना था। सबसे कम लिटरेसी रेट कहाँ पे है तो पाकुड़ में है, झारखंड में। तो याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए क्षेत्रफल अगर देखेंगे तो क्षेत्रफल है 1500 वर्ग किलोमीटर, कहीं कहीं मिल जाएगा 1655 वर्ग किलोमीटर। ये झारखंड में एक बीमारी है, समझिए कि सब किताब में अलग अलग मिलेगा, गूगला कुछ अलगे बताएगा, कोई किताब कुछ अलगे बताएगा, जो मन होता है वो क्षेत्रफल लिख दो, कुछ भी दिक्कत नहीं है। स्थापना भी कभी कभी जो मन होता है सो लोग लिख देता है। तो ये एक पता नहीं, ये झारखंड के ही किताबों में ज़्यादातर इस तरह का मिलेगा। आप गूगलो भी यही सबको देख करके अपने दुनिया में अलगे जीता है वो, ठीक है। आप गूगल पर कुल मिला के ज़्यादा विश्वास करना सही बात नहीं है। कभी कभी पता चलेगा कि ये बताएगा ये रोड सही जा रहा है, पता चला कि बिचवा में समुंदर पड़ गया, तो ये चीज़ है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मतलब 1500 वर्ग वर्ग किलोमीटर या 1655 वर्ग किलोमीटर, ये दोनों मतलब है मिला है तो हम दोनों लिख दिए हैं, नहीं तो कल को ये हम 1500 तो मेन मानेंगे। अगर आप लोग देखेंगे तो आप कोई कोई कहेगा 1655 देखे हैं तो भाई देखे होंगे, यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं। कोई कोई 3-4 हज़ार भी वर्ग किलोमीटर देखिएगा, कहीं लिख देगा कि सबसे बड़ा जिलो भी है, कोई ठिकाना नहीं है यहाँ। देखिए ये जो है नेक्स्ट अगर देखेंगे तो अनुमंडल यहाँ पर एक ही है कोडरमा। प्रखंडों की संख्या जो है यहाँ पे छः है। प्रखंडों की संख्या कितना है कोडरमा में? छः प्रखंड है। विधानसभा अगर देखेंगे तो विधानसभा यहाँ पे सीट जो है वो एक है। विधानसभा सीट जो है यहाँ पर एक है कोडरमा का, कोडरमा ही है। और अगर देखेंगे तो कोडरमा में जो प्रसिद्ध यहाँ पे है कुछ महत्वपूर्ण बात यहाँ देख लेते हैं, जैसे मक्का मारो पहाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। मक्का मारो पहाड़ी कहाँ है? कोडरमा में है। मक्का मारो मेला भी लगता है कोडरमा में, तो याद रखेंगे प्रसिद्ध इंपॉर्टेंट है यहाँ पे मक्का मारो पहाड़ी, मक्का मारो मेला जो है कोडरमा में लगता है। माँ चंचला देवी मंदिर भी यहाँ पे है, माँ चंचला देवी मंदिर ये एक दो बार पूछा है। उसके बाद सतगावां मंदिर, देखिए सतगावां जो है ना कोडरमा में है, लेकिन गांवा जो है वो आपका गिरिडीह क्षेत्र में पड़ेगा। गांवा गिरिडीह में, सतगावां जो है कोडरमा क्षेत्र में पड़ेगा। हालांकि ये दोनों गांवा और सतगावां जो है वो कहाँ था तो वो अगर देखेंगे तो वो पूरी तरीक़ा से आपको मिलेगा, हजारीबाग में पड़ता था, क्योंकि ये देखिए हजारीबाग से कट के बना है कौन, तो आपका कोडरमा जो है हजारीबाग से कट के बना है, गिरिडीह भी हजारीबाग से कट के बना है। सबसे पुराना जिला जब हजारीबाग था तो कुल मिला के सब उसी से न कट के बनेगा, तो वही बात है यहाँ पे। तो याद रखिएगा सतगावां गांवा क्षेत्र जो है ना वो पूरी तरीक़ा से किस में था, तो हजारीबाग में था, लेकिन मतलब देखा जाए तो ये जैसे जैसे कटा तो सब चलता गया, ठीक है। तो आगे देखते हैं यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट जगह है इसमें देवघर धाम। इसमें लोग कंफ्यूज कर जाता है लोग कि देवघर धाम कहाँ है, देवघर मार देता है, लेकिन देवघर धाम भाई साहब देवघर में नहीं है, ये कोडरमा में है। देवघर धाम देवघर में नहीं है, कोडरमा में है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। अब भाई लोग थोड़ा सा शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर 24 जिला 24 करंट अफेयर चाहिए और ये कंटिन्यू चाहिए तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग का लाइक और आप लोग का जो चैनल सब्सक्राइब करते हैं ना, उसी को देख करके हमको एक मोटिवेशन मिलता है कि काम कंटिन्यू करना चाहिए, इसीलिए लगातार वीडियो भी आ रहा है। अगर आपको कंप्यूटर का चाहिए या साइंस का चाहिए तो आप लोग दबा के लाइक कीजिए, तब हमको लगेगा और पढ़ाना चाहिए, तो एक वीडियो और जाने लगेगा आपको स्टैटिक्स पोर्शन का। लेकिन आप लोग अगर साथ देंगे तो ठीक है, तो थोड़ा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि वो दोनों हम लोग का बूस्टर डोज है। आगे देखते हैं इंपॉर्टेंट, यहाँ पे कोडरमा वन जीव अभ्यारण्य, कोडरमा वन जीव अभ्यारण्य जो है ना, इसकी स्थापना कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। कोडरमा वन जीव अभ्यारण्य की स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। आगे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे गौतम बुद्ध वन जीव अभ्यारण्य, ये भी आपका कोडरमा में है, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में स्थापना हुआ था। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में स्थापना हुआ था, यही वाला JPSC में पूछा था, तो ये इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा यहाँ पे तिलैया डैम, तिलैया डैम कहाँ पे है? तो ये कोडरमा में है। और इसके बाद सैनिक स्कूल जो है ये भी तिलैया में है। सैनिक स्कूल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, एक प्रकार से ये झारखंड का शान है। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुआ था, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में सैनिक स्कूल तिलैया का स्थापना हुआ था और ये झारखंड का एक प्रकार से शान स्कूल माना जाता है। झुमरी तिलैया एकमात्र जो है इसका शहर है, क्या है? तो शहर है। तो कोडरमा का एकमात्र शहर कौन सा है? तो झुमरी तिलैया है। तो ये भी याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देवरा घाटी जो है वो कोडरमा का सबसे ऊंचा स्थल है। देवरा घाटी, ये देवरा घाटी है, देवर घाटी नहीं है, ठीक है। देवर घाटी रहता तो एगो भोजाई घाटी भी रहता, तो कुल मिला के वो सबसे ऊंचा स्थल हो जाता। लेकिन भाई साहब ये देवरा घाटी है, देवर घाटी नहीं है। देवर घाटी रहता तो पक्का यहाँ पे भोजाई घाटी एक रहता, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। देवरा घाटी कहाँ पे है? तो कोडरमा में है, ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे। कोडरमा को हम अन्य नाम से जानते हैं, इसको अबरक राजधानी लोग बोलता है। उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ माइकिक mica capital of Jharkhand, mica capital of Jharkhand के नाम से भी कोडरमा को जाना जाता है। वैसे अब उस तरह का स्थिति नहीं रहा भाई साहब, बहुत कम हो गया वहाँ पे अबरक। कुल मिलाकर अबरक पता नहीं ज़मीन खा गया या कहाँ चला गया, लेकिन अब अबरक ज़्यादा नहीं है कोडरमा में, ठीक है। माइका कैपिटल ऑफ झारखंड कहा जाता है, वो कहा जाता रहेगा, लेकिन अब उस तरह का माइका नहीं है जिस तरह से था, ठीक है।
आगे देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये। कोडरमा के प्रमुख जो है स्वतंत्रता संग्राम में देखेंगे शामिल होने वाले जो आंदोलनकारी हैं उसमें से एक है विष्णु मोदी, विष्णु मोदी, दुखन मोदी, दुखन मोदी, विष्णु मोदी और काली मोदी। दुखन मोदी, विष्णु मोदी और काली मोदी, ये जितना मोदी लोग हैं ना सब स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया है और महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो कभी पूछ दे तो याद रखिएगा, केवल जितना भी मोदी है वो सब कोडरमा से संबंधित है, ठीक है। मोदी जितना भी है वो सब कहाँ से संबंधित है, तो कोडरमा से संबंधित है, ठीक है। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। थोड़ा कोडरमा वाले लोग पूरा कोडरमा में फैला दीजिएगा वीडियो को, ठीक है। तब आगे हम और देंगे। ऐसे स्टैटिक्स पढ़ाया हुआ है, अगर स्टैटिक्स देखेंगे ना तो झारखंड दर्शन हम चलाए हैं, उसमें सभी जिला को पढ़ाया हुआ है। एक एक जिला अगर आप लोग देखेंगे ना तो आपको बहुत सारा कवर हो जाएगा। वहाँ पर सिक्सटी परसेंट तक क्वेश्चन कवर हो जाएगा केवल छब्बीस पच्चीस वीडियो से। चौबीस जिला और दो इंट्रोडक्शन का वीडियो है तो उससे पूरा कवर हो जाएगा। तो आप लोग एक बार देखेंगे तब ना सब कुछ समझ में आएगा। तो ये आप जा कर के एक बार वहाँ पर देखिए, ठीक है, बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं इंपॉर्टेंट, सबसे जो है इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, झारखंड में सबसे कम जनसंख्या जो है और कम प्रतिशत जनजातियों का कोडरमा में है। कोडरमा में देखेंगे ना तो प्रतिशत में अगर देखेंगे तो जीरो पॉइंट नाइन थ्री परसेंट, मतलब एक परसेंट भी भाई साहब नहीं है यहाँ पे इसका जितना आबादी उसका जनजाति। तो कुल मिला के सबसे संख्या भी कम जनजातियों का कोडरमा में है और यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्रतिशत में भी सबसे कम जो है वो कोडरमा का ही है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा, तो इसको याद रखिएगा। और इसके बाद इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि झारखंड में है जो सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि दर जो रहा है वो किसका रहा है, तो कोडरमा का ही रहा है। मतलब 10 सालों में सबसे ज़्यादा जनसंख्या कौन बढ़ाया है, तो कोडरमा बढ़ाया है। देखेंगे तो यहाँ पे तैंतालीस पॉइंट बयालीस, ठीक है, तैंतालीस पॉइंट बयालीस प्रतिशत, भाई सब बहुत ज़्यादा बढ़ा है। कुल मिलाकर के अगर देखेंगे तो 10 साल में यहाँ पर अच्छा खासा देखने, देखने को मिला है जनसंख्या। तो इस तरह से जितना भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात रह गया है ये कि प्रमुख नदी में बराकर और सकरी नदी का नाम आता है। सकरी को क्या बोलते हैं, झारखंड का शोक। सकरी नदी को झारखंड का शोक बोलते हैं। दामोदर को बंगाल का शोक बोलते हैं। उसके बाद अगर देखेंगे कोसी जो है उसमें देखेंगे तो उसको बिहार का शोक बोलते हैं। उसके बाद अगर विश्व स्तर पर देखेंगे तो नील नदी जो है उसको मिस्र का शोक बोलते हैं। उसी तरह से अगर हवांगो नदी चीन का शोक बोलते हैं। तो इस तरह से बहुत इंपॉर्टेंट बनता है ये सब, इस तरह रिलेट करके पढ़ा कीजिए, ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। बाकी जो है यहाँ पर इस चैनल पर हम एसएससी जीडी का क्लास प्रारंभ करने वाले हैं। ये इसका बहुत ज़्यादा यहाँ पे आने वाला वैकेंसी 24 तारीख को आपको पता चल जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे है ऑफलाइन अगर क्लास करना चाहते हैं तो हजारीबाग में मेरा ऑफलाइन क्लास मिल जाएगा यहाँ पे। तो ये ऑफलाइन क्लास जो है अगर किसी को करना है जो हजारीबाग में रहते हैं, अब घर में बैठल रहेंगे भाई कहीं कोडरमा में चाहे दूसरा दूसरा जगह में, ठीक है, तो वो तो नहीं कर सकते हैं। अभी मेरे पास ऑनलाइन सुविधा नहीं है, ऑफलाइन सुविधा है। तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कांटेक्ट करके ऑफलाइन क्लास हजारीबाग में कर सकते हैं, जो हजारीबाग में है, बिल्कुल सस्ते फ़ी में, और एकदम ऐसा पढ़ाया जाएगा कि जो आपको इंटरेस्ट पैदा कर दे, जन्म दे दे एकदम इंटरेस्ट को। पढ़ाई को बोरिएशन टाइप का लगता होगा ना, उसको पूरा इंटरेस्ट बना देगा। तो इस तरह से जितना भी बात है वो हम आपसे शेयर किए, ठीक है। ये इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसमें स्टैटिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाने वाला है, और करंट तो है ही। तो आप इसको थोड़ा सा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड बटन प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।